आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो ताप लोग टाइटल पढ़के ही समझ गए होंगे तो चलिए ज्यादा बखबख मत करके वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो आज मैं आप लोगों के साथ एक प्रोड्कT SHARE करना चाहती हूं और यह ये वाला यह है PCOROL और यह सिलिकन हेर कर्लर तो आप लोमने क खोल के दिखा देती हूं इस तरह का हीर कर्लर देखिए इसको इस तरह से open करते हैं, इस तरह से open हो जाता है, इस तरह से open हो जाता है, इसमें आपको hair को roll करके feels को आप lock कर सकते हो, इस तरह से lock कर सकते हो, और यह बहुत ही soft है, तो इससे क्या होता है, कि आप इसको लगा के आप आराम से सो सकते हो, आपको कोई problem नहीं होगी, कोई hard feeling नहीं है बहुत ही soft है तो चलिए इसको लगा के फिर देखते हैं कैसे इसको वैर करते हैं इसमें जो एक package आता है इसमें आपको मिलता है 10 इस तरह से मिलता है तो अगर आपके बहुत ज्यादा है या फिर बहुत लंबे बाल है घने बाल है तो आपको सायद मुझे लगता है कि यह कम पड़ेगा तो आपको दो लेना पड़ेगा तो मेरे तो उतने घने बाल नहीं है पतले बाल है तो लगता है कि मेरा इसमें ही काम चल जाएगा तो फिर भी मैंने दो लिया है अगर ना चले तो फिर में दूष्टा बाला निकाल के फिर लगाऊंगे अपने करूंगी जता है कि इतना सारा लगेगा 10 या 15 या 20 जितना लगे गया है उसको पहले से ही ओपन करके एक फिर सब्सक्राइब यह फिर करकोूंगी यह तो मैं अगर आपकी हेरकफ वॉल्व मेरी जैसी हो तो कम से कम आधा घंता तो आपको लगेगा ही इसको पूरी तरह से लगाने के लि कि मैं इसको ठीक तरह से लगाना कि बाद यह लूज हो जा रहा था तो मैं फिर से उसको टाइट करके लगा रही थे लिकिन इसका रिजन है पर हाँ इस हेर कलर का मुझे एक ही डिज़द्वांटेज लगा वो है इसका वेट मुझे लगा कि यह थोड़ा सा भारी सा है क्योंक लूज हो के मेरे मुझे आ रहा था तो मैं उसको भी फिक्स करने की कोशिस कर रही थी तो आगर आप अपने हेर को हीट देना नहीं चाहते हो यानकी इच्छे तो बाल बहुत खराब हो जाता है और बहुत जल्द सफेद हो जाता है बाल और जढने भी लगता है तो आप तो देख सकते हूं कि मेरे बालों में ना तो मैं इसको स्ट्रेटनिंग करती हूं और ना ही मैं इसमें हीट देती हूं तो मेरा हेर जैसा है विल्कुल नैचरल हेर है मेरा तो मैं उसी में ये करलल लगा रही हूं मेरा कोई स्ट्रेटनिंग बेटनिंग किया नहीं हुआ है तो वाजकल तो सभी heat protector यूज़ करके है को करल कर लेते हैं पर मैं अपने हैर के मामले में थोड़ा सा sensitive root और मैं इतने सारे chemicals नहीं यूज़ करना चाहती हूँ अपने बालों में तो इसलिए मैंने हैर को करने के लिए यह try किया है और कुछ दिर पहले मैंने जो आप लोगों को बत है तो मैं ज्यादा है लेके small size का जो करलर है उसको लेकर मैं उसको टाइट करना चाहरी थी लेकिन यह हो नहीं रहा था बार-बार खोल के हाथ में आ रहा था तो फिर मैंने देखा notice कि एक बड़ा है बड़ा biggest size को जब मैंने अप्लाई किया तब यह ठीक से बैट केा मुझे पता नहीं चल रहा है कि आप लोगों को difference दिख रहा है कि नहीं कि मेरे दोनों हातों में दोनों size का color है एक small size का है और एक bigger size का है bigger size color का जो inner space है वो भी small size से obviously ज्यादा है उसमें आप बहुत ज्यादा hair strand लेके उसको आप curl कर सकते हो और जो smaller one है उसमें आप सामने का जो hair है उसको आप curl कर सकते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक package में आपको दो small size के मिल जाएंगे तीन medium size के और पांच bigger size के curler मिलते हैं तो अभी बज़ रहे हैं साम के शाथ और मैं सुड़े के 7 बज़े आप लोगों से मिख लिए उसकते के लिए बाई तो हाँ मैं उठ चुकी हूँ मॉर्निंग में ही आपने ऊपर यह खोल के दिखा दूंगी कि किस तरह से यह देखे एक निकल के आ गया है बाकी सारे जो मैंने apply के थे वह सारे ठीकी है तो चलिए एक एक करके खोलते हैं देखते हैं कि कार्लिंग कैसा हुआ है तो अभी आप देख सकते हो कि कुछ इसकर रसा आया है और मुझे तो यह बहुत ही अच्छा लगा यह जर कर्लर्स तो अगर आप लोगों को भी अच्छा लगा हो तो प्लीज कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताना और अगर आप लोग अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब भी कर लेना और मेरे वीडियो को एक लाइक कर देना तो अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हो तो आप प्रिप काट से बाइख कर सकते हो जो करीबन थ्री हन्ट की आसपास था 269 या 70 इस तरह का कुछ प्राइस था इसका तो आप देख सकते हो कि मेरे है थोड़ सा फ्रीजी फ्रीजी शा हो गया है लेकिन फ्रीजी कर्स बहुत अच्छे आए है तो अगर आप अपने हैर को थोड़ा सा सैंपू करके ठीक ठाक अगर आपके हैर फ्रीजी ना हो तो यह कर्स और और भी बहुत ज़्यादा खील के आएगी तो फिर से मैं बोल रही हूँ कि वीडियो के एक लाइक कर देना और मेरे चानल को सब्सक्राइब कर देना और कॉमेंट भी कर देना तो बाई चलते ही